नमस्कार। सो फिर से स्वागत है आपका इस Career Counseling चैनल में। Vivek Gupta मैं बोल रहा हूँ। और इस बार बात करेंगे, जैसे मैंने आपके लिए एक MBBS का बनाया था कि Study Abroad हो, चाहे चाहे इंडियन एमबीए हो, हम क्यों चार्जेस लेते हैं और कैसे उसमें आपका फ़ायदा है। और कभी कभार लोग मुझसे कहते हैं, मैं कहता हूँ सर हम उसके बिना भी काम कर सकते हैं। देखिए, तो ये एक जेनरिक वीडियो है जो आपको दोनों में हेल्प करेगा। तीन तरह के कॉलेज हैं, ये आप मान के चलिए, चाहे हम इंडिया की बात करें, चाहे हम किसी भी कंट्री की बात करें, Canada, Australia, UK, USA, Singapore, France, Germany etcetera. और मोटा मोटी तीन तरीके के कौन से हैं। एक जिसे हम बोलते हैं प्रीमियम। प्रीमियम कॉलेज इंडिया की भाषा में I I Ts, I I Ms, national law schools. हम बी बी ए की बात करें, शहीद सुखदेव, दिल्ली यूनिवर्सिटी का कोई भी कॉलेज। मैं क्यों कह रहा हूँ समझिएगा। अगर मैं पोस्ट ग्रेजुएशन की बात करूँ, एम बी ए में Narsee Monjee, M D I Gurgaon, S P Jain. मैं बी टेक की बात करूँ, आई आई टी के अलावा D T U, N S U T, BITS Pilani, etcetera etcetera etcetera. और हर कोर्स में देखिए बड़ा मुश्किल है मेरे लिए लिस्ट देना, बट आप चाहोगे तो मैं एक कमेंट में डालने की कोशिश करूँगा। पर्पस क्या है कि ये सब वो कॉलेज हैं जहाँ पर हर इंसान जाने को तरसता है। इसी के लिए आप बड़ी बड़ी कोचिंगें लेते हो। बीटेक की बात करूँ तो जब आप आईआईटी कोचिंग में एंट्रेंस लेते हो तो आप आई आई टीज़ या एन आई टीज़ या ट्रिपल आई टीज़ या D T U, N S U T, BITS Pilani, V I T Vellore main campus, Thapar main campus, इसी में जाने के लिए तो कोचिंग लेते हो ना। आपने कोचिंग इसलिए तो ली नहीं कि मैं एक पानीपत के या सोनीपत के या रोहतक के लोकल कॉलेज में या अमेठी के इंजीनियरिंग कॉलेज में या एस आर एम सोनीपत में, वहाँ पर तो खुला एडमिशन है, बारहवीं पास करो एडमिशन ले लो। तो ये हो गया प्रीमियम। ऐसे ही मैं यूएसए की बात करूँ, हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड, कॉर्नेल, पेन, उस तरह की जो यूनिवर्सिटीज़ हो गई। यूके की बात करूँ, famous Oxford, Cambridge, Warwick, you know top class जो टॉप फाइव सिक्स यूके की होंगी, टॉप फाइव सिक्स ऑस्ट्रेलिया की होंगी, Australian national university, university of Melbourne, etcetera etcetera. Singapore की बात करेंगे, N T U, N U S, etcetera etcetera. France की बात करेंगे, एन सी आर, उस लेवल के कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ प्रीमियम। यहाँ पर जाने के लिए हम तरसते हैं। और एंट्रेंस टेस्ट के अलावा स्पेशली बाहर जाने के लिए आपको बहुत कुछ करना पड़ता है। प्रोफाइल बिल्डिंग जिसको हम कहते हैं, आप सैट, जी मेट या जी आर ई वगैरह दोगे। इंडिया के लिए आप जे ई, कैट, क्लैट, नीट दोगे, करेक्ट। फिर आते हैं नंबर टू लेवल, वो होता है लेवल वन से ज़रा सी नीचे, लेकिन फिर भी अबव एवरेज या गुड कॉलेजेस। और ये भी देखिए रेंज होती है ना। तो इंडिया की बात करेंगे तो जब आपने एमबीए में सब मिस कर दिया तो फिर आपका आएगा फोर स्कूल ऑफ मैनेजमेंट। अगर मैं दिल्ली की बात करूं, Lal Bahadur Shastri Dwarka, I M I Delhi, Jamnalal Bajaj, K J Somaiya, अगर मैं मुंबई के कॉलेजेस उठा लूँ, ये टायर टू हो गए जो कि उस लीग के नहीं है फिर भी अच्छे हैं। ऐसे ही बाहर भी चलता है। फिर आता है टायर थ्री, जिसमें कुछ भी नहीं चाहिए, बिल्कुल पैसे दो एडमिशन लो किसी भी कोर्स में।
अभी जो टायर थ्री के कॉलेजेस है, चाहे इंडिया चाहे बाहर, ये जो हम जैसे कंसल्टेंट्स होते हैं उनको कमीशंस देते हैं। जनरली वो कमीशन पहले साल की फ़ीस का seven to nine ten percent होता है, और चूँकि हमें वहाँ से कमीशन मिलती है तो हम आपसे कोई चार्ज नहीं करते ना। तो आपको फ़ोन आते हैं कि आ जाइए काउंसलिंग सेशन के लिए, हम आपसे कोई चार्ज नहीं करेंगे। आपको लगता है यार आईडीपी तो बहुत अच्छा है, या एस आई यू के तो बहुत अच्छा है, या इंडिया की बात करें तो फलाना कंसल्टेंट है, बड़ा शानदार ऑफिस था, उसको तो एक पैसा नहीं मांगा। हम GKWorks में फ़ोन करते हैं तो वो इस मीटिंग के लिए भी हमसे पाँच हज़ार रुपये माँगता है। क्योंकि जी पहली बात तो आपको ये बताया जाता है ना कि टायर वन कॉलेज कौन सा है आपके कोर्स का, टायर टू कौन सा है, और कोशिश करो कि वन तो आपका मिस हो गया तो कोई कुछ नहीं कर सकता, बट टायर टू में पहुंच जाए। अगर आप टायर थ्री में जाने को तैयार हैं, बड़ा क्लियर है कि मुझे टायर थ्री में जाना है, तो हमें भी कोई चार्जेस नहीं चाहिए आपसे, हम भी फ्री में काम करेंगे। बट हम कोशिश ये करते हैं कि बच्चे को टायर वन नहीं तो टायर टू में पहुँचा दे। अब टायर टू और थ्री में क्या फ़र्क है कि टायर टू में भी कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो कमीशन नहीं देते या बहुत कम देते हैं, बट अगर आप में पोटेंशियल है तो मैं फिर भी आपको वहाँ पहुँचाना चाहूँगा ना, बजाय कि आपको टायर थ्री पहुँचा दूँ जहाँ पर आपका कुछ नहीं होने वाला। खासकर इंडिया में कोई कैंपस प्लेसमेंट नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा, सिर्फ आप डिग्री का पेपर लेके बाहर आ जाओगे। डेवलप नेशन में टायर थ्री में चले जाओगे तो बस ये फ़ायदा होता है कि वहाँ पर वही जो रूल है और पी आर और वर्क परमिट है कि आप कैसे ना कैसे वहाँ पर सेटल हो जाओगे। ऑफकोर्स आपकी जॉब क्वालिटी उसी लेवल की होगी। तो ये फ़र्क समझिए कि इंडिया हो चाहे बाहर, तीन तरह के कॉलेज हैं। मार्केट में जितने कंसल्टेंट बैठे हैं वो अक्सर आपको सीधा टायर थ्री में भेजेंगे। अब टायर टू और थ्री में भी देखिए, सीधी सी बात है ना, हिंदुस्तान आप कुछ भी सामान लेने जाते हैं, जितना घटिया माल होता है उतना ज़्यादा डिस्काउंट मिलता है। तो हमारे केस में भी मैं उस कॉलेज का नाम लेना नहीं चाहूँगा, कुछ कॉलेजेस ऐसे होते हैं जो सेवन टू टेन नहीं पंद्रह परसेंट भी देते हैं कमीशन, बीस परसेंट भी देते हैं कमीशंस। तो ये जो कंपनीज है ना, ये आपको वहीं पुश करेंगी ताकि उनको बीस परसेंट का फ़ायदा हो जाए, आपके करियर बाहर में जाए। उसके मुकाबले आपको वहाँ जाना है जहाँ पर आपका करियर बने, और वो करियर, वो रैंकिंग आप जानते ही हैं, जो गूगल पे आप रैंकिंग देखते हो वो रैंकिंग में सब खरीदी हुई होती है, अदर दैट टॉप 150। तो उसके बाद का जो लेवल है वो तो सारा का सारा हर जगह हिंदुस्तान में पैसे, दुनिया में पैसे का खेल है। तो कौन सी वाकई ऐसी यूनिवर्सिटी है जहाँ पर आपको फ़ायदा होगा, जहाँ पर आपका वाला कोर्स करके फ्यूचर अच्छा है, इंडिया में भी, बाहर के टॉप इन दस देशों में। ये नहीं बोला पूरी दुनिया को जानता हूँ, बट काफ़ी हद तक हम जानने की कोशिश करी है मैंने अपने लाइफ में, क्योंकि मेरा ये पैशन है ये काम करना। भाई हम जो मेरा आप MBBS India के वीडियोस देखते हो कि उस कॉलेज में पढ़ाई कैसे हो रही है, उस कॉलेज में फोकस क्या है, उस कॉलेज में बाकी बच्चे कैसे आ रहे हैं, उस कॉलेज में कल्चर कैसा है पढ़ाई का, वही सब तो मैं अपने क्लाइंट्स को बताता हूँ ना जो MBBS India के होते हैं, ताकि आप बेटर एटमॉस्फेयर में जाएँ, बेटर कॉलेज में जाएँ। ठीक है, MBBS India में campus placement is not the criteria, बट बाकी जगह है। तो ये फ़र्क, ये फैक्टर होता है, इसको समझिए। अपना कंसल्टेंट चुनने से पहले इस बात का ध्यान रखिए कि आपको टायर थ्री में तो पुश नहीं किया जा रहा, और जो टायर थ्री में पुश करेंगे ना वही आपसे कोई चार्जेस नहीं मांगेंगे, सब कुछ फ्री होगा आपके लिए, राइट। हम जो अपने चार्जेस लेते हैं वो इसलिए लेते हैं कि आपके मार्क्स को देख के हम कोशिश करते हैं कि कम से कम टायर टू में तो आप बेटर कॉलेज में पहुंच जाओ, और वहाँ पर शायद कमीशन मिलेगी नहीं, या मिलेगी तो बहुत ना के बराबर मिलेगी। इसलिए हम शायद Study Abroad में मैं प्रोसेसिंग चार्ज लेता हूँ पच्चीस हज़ार रुपये, फॉर द सिंपल रीज़न कि आपको हम टायर टू में भेजने की कोशिश करते हैं। टायर थ्री में जाने कोई मुझसे कहता है, मैं कहा जी अगर आपने लिख ही दिया कि मुझे यहाँ जाना है तो अपने को कुछ नहीं चाहिए, हम भी बाकियों की तरह फ्री में काम करेंगे। उसके बाद भी हम थोड़ा सा चार्ज लेते हैं, पर वेरी सिंपल रीज़न, क्योंकि यहाँ पर बहुत सीनियर लोग आपकी फ़ाइल पे काम करते हैं। बड़ी कंपनियों में जो आपकी फ़ाइल पे काम करता है वो खुद तो कभी बाहर गया नहीं, खुद उसने कभी ज़िंदगी में अपना वीज़ा लगाया ही नहीं जो आपके लिए वीज़ा फाइल कर रहा है। तो probability of mistakes are very high. हम लोग मिस्टेक नहीं करते, फाइल पे बहुत ध्यान देते हैं, जो इवन टायर थ्री कॉलेज में भी जा रहा है, इसलिए हमारे वीज़े रिजेक्ट नहीं होते। हम कोई जादूगर नहीं है या हमारी कोई सेटिंग नहीं होती है एम्बेसी में, और वो सेटिंग किसी की नहीं होती है दुनिया में। मैं आपको बता दूं, अगर आपको गलत फहमी होगी बड़े बड़े नामों की सेटिंग होती है, ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि वीज़ा इज़ इंडिपेंडेंट ऑफिस को तो फाइल से मतलब है, जितनी आप स्ट्रॉन्ग फाइल होगी, कोई गैप नहीं है फाइल में, फिनांसेस अच्छे से दिखाए गए हैं, एस ओ पी बहुत शानदार लिखी गई है, और एक स्टोरी आपकी बनी है जिसमें फिट होता है Study Abroad, क्योंकि हर वो चाहते हैं कि आप पढ़ के वापस आओगे, वो कैसे साबित हो रहा है आपकी पूरी फाइल में, इज़ द आर्ट. वो आर्ट मैं हमेशा कभी नहीं कहता सिर्फ मेरे पास है, मेरे आईडीपी के भी, सॉरी मैं बाबर एक का नाम ले रहा हूँ, जो जितने बड़े ब्रांड हैं उनके भी शायद टॉप पाँच लोगों के पास सेम नॉलेज है, बट क्या वो नॉलेज का इस्तेमाल कर पाते हैं? नहीं, क्योंकि वो फाइलें इतने में डील कर रहे होते हैं और वो खाली मैनेजर बन के रहते हैं, और जो आप एक्चुअली आपकी फाइल में काम कर रहा है उसके बाद इसे नॉलेज है ही नहीं। तो इन सब बातों का ध्यान रखिए, इन सब बातों की वजह से ही चार्जेस आर डिफरेंट, कि कहीं आपके वीज़ा गारंटीड हैं। मैं गारंटी नहीं बोलूँगा, मैंने बोला ना कि आपकी फ़ाइल पे सबसे ज़्यादा एफर्ट लगाया जाता है और उसी में रिजल्ट्स में फ़र्क आता है। तो आप जहाँ बीस, पच्चीस, पचास लाख खर्च करने वाले हैं, वहाँ पर आपको पंद्रह बीस हज़ार रुपये बचाने हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन उसमें आपका जो वीज़ा का चांस है वो सब है, और जो मैंने आपको वही टायर थ्री और टायर टू यूनिवर्सिटी का लॉजिक दिया वो आप समझ ही गए, ठीक है। और टॉप, मैंने बोला टॉप हंड्रेड, हंड्रेड फिफ्टी यूनिवर्सिटीज़ के बाद जो रैंकिंग्स होती हैं वो भी कोई सैकड़ों सेंट नहीं होती। इन सब बातों का ध्यान रखिए, लिए आपके लिए अच्छा होगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। और हमारा नंबर आप जानते ही हैं, nine six four three three six two three two zero, इस नंबर पे कॉल कीजिए। फिर से सेम बात है, फ़ोन काउंसलिंग का ढाई हज़ार, बैठने का पाँच हज़ार, और उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए आगे भी हेल्प करें तो जो भी चार्जेस होते हैं वो सेट हो जाते हैं। लेकिन डेफिनेटली MBBS की तरह इसमें कुछ हमारा डेढ़ लाख का चार्ज है ही नहीं। इंडियन काउंसलिंग में तो शायद वो पाँच हज़ार के बाद ही काम ख़त्म हो जाएगा, और Study Abroad में हम एक प्रोसेसिंग चार्ज ज़रूर लेते हैं, बट वो इसलिए लेते हैं ताकि आपकी फ़ाइल पे अच्छे से काम किया जाए। एंड डेफिनेटली उसमें एसओपी वगैरह सब हम खुद लिखते हैं पूरी आपकी एंड टू एंड। बड़े ब्रांड जो होते हैं वो आपको खाली एक टेम्पलेट दे देते हैं। और वही मैंने बोला जो हैंड होल्डिंग होती है, रात को नौ बजे भी फ़ोन उठाना, सुबह छः बजे भी फ़ोन उठाना, उसी बात के चार्जेस होते हैं। Okay, have a nice day, bye bye. Nine six four three three six two three two zero.